Bollywood bulletin. तितली में मेघा प्रसाद की एंट्री, मनोवैज्ञानिक का निभाएँगी किरदार। वह गर्व, अविनाश मिश्रा द्वारा अभिनीत, का इलाज करने वाली मनोवैज्ञानिक का किरदार निभाती नजर आएँगी। अपनी एंट्री और किरदार के बारे में बात करते हुए मेघा ने कहा, मैं तितली का हिस्सा बनकर बेहद खुश और आभारी हूँ। यह एक अनोखा शो है और मैं हमेशा सामान्य से कुछ अलग करना चाहती थी। इसका विषय बहुत अच्छा है। एक्ट्रेस ने कहा, मैं और भी अधिक उत्साहित हूँ क्योंकि मैं एक मनोवैज्ञानिक की भूमिका निभा रही हूँ जो दूसरों के मानसिक संतुलन के लिए उनके पिछले दर्दनाक घावों को ठीक करती है। नेहा सोलंकी तितली की मुख्य भूमिका निभा रही है, जबकि अविनाश तितली के विपरीत गर्व का किरदार निभा रहे हैं। बम्बई मेरी जान के निर्देशक ने कहा, इस्माइल कादरी की भूमिका के लिए के के मेनन परफेक्ट। सीरीज दारा कादरी के जीवन और उत्थान का वर्णन करती है। यह कहानी एक पिता, इस्माइल कादरी के लेंस के माध्यम से बताई गई है, जो एक ईमानदार पुलिसकर्मी है। वह अपने कर्तव्य और जिम्मेदारियाँ के बीच फंसे हुए हैं। मेनन की कास्टिंग के बारे में बात करते हुए शुजात ने कहा, मैंने उन्हें एक स्क्रिप्ट भेजी थी। मैं लगभग 20 वर्षों से उनके साथ काम करने की कोशिश कर रहा हूँ और कभी बात नहीं बन पाई। अगर कोई है जो इस्माइल कादरी की भूमिका के साथ न्याय कर सकता है, तो वह यह शानदार अभिनेता था। उन्होंने कहा, मुझे किसी ऐसे व्यक्ति की ज़रूरत थी जिसका एक खास व्यक्तित्व हो, जिसकी आभा बहुत कुछ कहती हो। मेरे मन में यह धारणा थी कि लोग केवल चरित्र को देखते हैं और एक ही बार में उसके जीवन की पिछली कहानी को समझ जाते हैं। amitabhbachchan ने केबीसी 15 फीट में मेंढक के साथ अपनी मुलाकात की कहानी की साझा। अब क्विज बेस्ड रियलिटी शो के एपिसोड 22 में बिग बी ने एक मेंढक के साथ अपने बचपन का एक मज़ेदार किस्सा साझा किया। हरियाणा के मंडी डबवाली की इशिता गोयल ने फास्टेस्ट फिंगर फर्स्ट जीतकर हॉट सीट पर अपनी जगह पक्की की। तीन हजार रुपये के सवाल के लिए उनसे पूछा गया, इनमें से कौन सा जानवर अपनी जीभ का उपयोग कर अपने शिकार को पकड़ता है? दिए गए विकल्प थे शार्क, बिल्ली, पतंग और मेंढक। ऑडियंस पोल लाइफलाइन का उपयोग करने के बाद इशिता ने सही उत्तर दिया, जो मेंढक था। जवाब के बारे में बात करते हुए बिग बी ने कहा, मेंढक की जीभ अनोखी होती है। वह तेजी से जीभ बाहर निकालकर कीड़ों को पकड़ सकता है। शिकार को कुशलता से पकड़ने के लिए जीभ चिपचिपी होती है।
इसलिए शिकार उनकी जीभ से चिपक जाता है और फिर मेंढक इसे खा जाता है। पुरानी बातों को याद करते हुए 80 वर्षीय अभिनेता ने कहा, एक बार मैं मिस्टर मेंढक के संपर्क में आया था बचपन के दौरान जब मैं इलाहाबाद में रहता था। गर्मी में रात में हम अपना बिस्तर लॉन पर लगाते थे और खुली हवा में सोते थे। बी एन टी की खास पेशकश।